Hello friends, Mita blog and Rasoi channel पर आप सबका स्वागत है। आज मैं एक ही बैटर से तीन रेसिपी बनाऊंगी, Capsicum Bhaji, Mirchi Bhaji और अनियन भज्जी। रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखें, पसंद आने पर लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। भज्जी बनाने के लिए सबसे पहले कैप्सिकम को अच्छे से धोकर बीच में से कट लगाएंगे। अंदर से जितना भी बीज है इनको निकाल देंगे और फिर एक कट लगाएंगे बीच से। एक कैप्सिकम से चार पीसेस बनाएंगे और ऊपर से जो भी एक्स्ट्रा है उनको निकाल के इक्वल कर लेंगे। अब हम मिर्ची को कट लगाएंगे। ये जो मिर्ची है बिल्कुल भी तीखा नहीं है, ये नॉर्मल है, इसे बच्चे भी खा सकते हैं। आप चाहे तो इसे थोड़ा सा मोटा वाला मिर्च भी ले सकते हैं। अब हम लेंगे बेसन। बेसन यहाँ पर मैं छः चम्मच जितना ले रही हूँ। इसको हम छानेंगे, छानने से इसमें जो भी डस्ट है वो निकल जाएगा। अब हम राइस फ्लोर, चावल का आटा लेंगे तीन चम्मच। जितना मैंने बेसन लिया है उसका आधा ले रही हूँ चावल का आटा। अब एक बाउल में ले लेंगे। इसमें ऐड कर रही हूँ मैं नमक स्वाद अनुसार, अजवाइन आधा चम्मच से भी कम है, हाथों से मल के डालेंगे, फ्लेवर अच्छा आएगा। हल्दी पाउडर, ये है चीनी। चीनी ऐड करने से जो बेसन में कड़वापन होता है वो चला जाता है। अब इसमें मैंने ऐड किया है मिर्च पाउडर, बेकिंग सोडा और गरम मसाला पाउडर आधा चम्मच से भी कम। बेकिंग सोडा भी मैंने आधा चम्मच से कम यूज़ किया है। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच जितना लेमन जूस। नींबू का जूस इसमें ऐड करने से जो हमारा भज्जी बनता है वो काफ़ी क्रिस्पी होता है और खाने में भी बहुत अच्छा टेस्ट होता है। अब हम इसमें पानी डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके, एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। और हमें एक बैटर बनाना है। बैटर जो है बहुत ही अच्छा से हमें बनाना होगा, तभी हमारा जो भज्जी होगा वो बिल्कुल बाहर से क्रिस्पी और कुरकुरा रहेगा, अंदर से खाने में सॉफ्ट रहेगा। तो इस तरीके से मैं, किस तरीके से मैं बना रही हूँ आप देखें। चम्मच से अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे हमें फेंटना है, मैं इसको हाथों से ही फेंटूंगी। यहाँ पर बेसन को हमें एक से दो मिनट तक बहुत अच्छे से फेंटना है। जितना अच्छे से फेंटना फेंट सकते उतना ही हमारा भज्जी अच्छा बनेगा। तकरीबन दो मिनट तक मैंने इसे फेंट लिया है। अब मैं यहाँ पर गरम तेल ऐड कर रही हूँ एक चम्मच और फिर थोड़ा सा मिक्स करेंगे। यहाँ पर हमारा जो भज्जी का बैटर है वो बिल्कुल तैयार है। तेल यहाँ पर गर्म हो रही है। मैं यहाँ पर कैप्सिकम को बैटर में डिप कर रही हूँ। अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। बिल्कुल परफेक्ट बैटर है। तो अब हम इसे तेल में एक एक करके धीरे से डाल देंगे। तेल गरम करके गैस की फ्लेम को हमें मीडियम टू लो पे रखना है और एक एक करके भज्जी इसमें डालना है।
भज्जी को हमें तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम में फ्राई करना है दोनों साइड से। उल्टा पलटा कर अच्छा से फ्राई करना है ताकि अंदर से कच्चा ना रहे और बहुत अच्छा से कुक हो जाए। तो इस तरीके से जब आप कैप्सिकम का भज्जी बनाकर बच्चों को भी देते हैं ना, बच्चे तकरीबन कैप्सिकम खाना पसंद नहीं करते, पर इस तरह से भज्जी बनाकर आप बच्चों को खिलाएँगे तो मेरी गारंटी है बच्चे बिल्कुल खाएँगे, क्योंकि मेरे बच्चे को बहुत पसंद आता है ये बात। मेरे बच्चे बहुत अच्छे से ये भज्जी खा लेते हैं। तो आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। यहाँ पर मैंने जितना भी कैप्सिकम का भज्जी डाला था तेल में, ये सब फ्राई हो चुका है। अब मैं इनको निकाल लूँगी तेल छान कर। इस तरीके से मैंने कैप्सिकम का भज्जी बना लिया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं दूसरा जो मिर्ची मैंने बना के रखा था, मिर्ची भज्जी भी सेम इसी बैटर में डाल के मैं बनाऊँगी। इसी बैटर से मिर्ची भज्जी भी बहुत अच्छे बनेगा। पर यहाँ पर जो मिर्च है थोड़ा सा पतला है, आप चाहे तो थोड़ा सा मोटा मिर्च अगर आपको मिलता है तो आप ज़रूर ला के उससे बनाएं, वो भी बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मिर्ची भज्जी भी बन चुका है। अब हमारा जो बैटर है उसमें से इतना बैटर बच गया, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ अनियंस कट करके, स्लाइस में अनियंस कट करके इसमें डालें और बिल्कुल भी इसमें नमक और कोई मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इसी को आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। अगर थोड़ा सा नमक चाहिए तो आप डाल सकते हैं। अच्छे से हमें हाथों से मिक्स करना है और बस इसका भी हमें तेल में डालना है और भज्जी तल लेना है। ये भी बहुत टेस्टी बनता है। इसी बैटर में आप तीन किस्म का कोई भी एक भज्जी बना लीजिए और ऐसे ही स्नैक्स में खाए या फिर दाल चावल के साथ खाए या फिर बच्चों को दीजिए, कोई भी इसे अच्छे से इंजॉय करेंगे। और अगर बरसात का मौसम है तो बात ही और है, शाम के स्नैक्स में इसे ज़रूर बनाकर खाएं। तो कैसा लगा आप लोगों की रेसिपी? अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें, कमेंट में बोले कैसा बना है। अब।